आज हम पढ़ेंगे जिक्सकी दो किताबों के एक इंट्रोडेक्शन जिसकी दो किताबें जिसमें हमाने पास एक किताबें हैं किताब का इंट्रोडेक्शन करने से पहले हमारे पास आपको आज इसके बारे में इंट्रोडेक्शन करेंगे जैसे कि हम छोटी क्लासों में पढ़ते हैं कि वेव की रूम में जैसे कोई कुछ ही बोल देता है कि वेव है मार पास इस प्रकार इसको दरसाया जाता है मानते हैं कि यह वेव है लेकिन वेव का एक ग्राफिय निरुपन है वास्ति रूम से यह वेव नहीं है ऐसा भी हम कह सकते हैं वेव का इंट्रोडेक्शन करने के लिए में आपको एक छोटा सा उधारण देते हैं उधारण कुछ इस प्रकार है जैसे वेव से पहले थोटी सी पुरजा का ही एक परकार है जिसको हम तरंग कहते हैं जैसे हम एक उधारण लेते हैं ऊधारण में है देखते हैं वह दरस यह था कि गाड़ी तकराने के पशात में हमें आग लगती वे दिखाए दी गरम होजाती होंगात्शन की दोने वाले में इस्को हम कह सकते हैं उस्ष्मा वालमे आग लगी आग लगाणे से चारों तरफ क्या हो जाता है कि अका तकास लायट वाले इसको इतीर रजहती है और दिगो जो आपस में टकराती लए्द आवाज अती आवाज क्या होता हैं धढं यह कसे कहते हो के अवाज आवाज को पर वह सकते हैं और परकास और यह बनेगी अब आग लगाए और पास एक जिसको बोलते हैं विकीरंड ये दो ुर्जा जिसको कहा जाता है तरंग कहा जता है वह है यह वाड़ी वर्ड सारी के सारी जितनी उड़ जाएं तो धवनी उड़ जाओ परकास उड़ जाओ उश्मा उड़ जाओ या विकीरण हो यह सारे की सारी अब आग लगेगी तो इसमें एक चीज होती है जिसको बोलते हैं अगरेशन को हिंदी में बोलते हैं विकीरण यह अंग्रिजी में हो जाएगा रेडियेशन भी कुछ मात्रा में निकल जाएगी मतलब अनावशक ग्यस्य या विकीरण तो हानिकारत हो इनी को हम बाढ़ते हैं इसके आदार पर कि मीडियम मीडियम के मतलब होता है म्मद्यम के आधार पर हम तरंग को बाढ़ते हैं यहीं तरंग किस प्रकार कौन-कौन से में रहे साथम टाइप ओफ वेव मतलब बेस ओफ मीडियम तरंगे माध्यम क्या दार पर मतलब यह वर्ड है याद रहा माध्यम माध्यम का मतलब दो चीजों के बीच में इस्तान जिसमें जो हो कुछ हो या ना हो माध्यम वाली इसको इसको गोलते एक नाम हो जाएगा चंचरण मतलब चलन प्रोपेगेशन चलने वाले में यहीं कि तरंग का अर्थ वापिस होई है जाएगा पुर्जा अगर चलती है यहीं किसी मध्यम में उस मध्यम के आदार पर तरंग को तीन भागों में पाठा गया है अब वह कुछ इस प्रकार है जैसे पहले का नाम है मार पास पहले का नाम है इसके फूल फॉर्म रजेगे मार पास है एलेक्ट्रो कि लेक्ट्रो मेगनेटिक के तरंग के तरंग वाले में जैसे इसको एक नाम से उसका कोई लेना देना नहीं है यहां पर एक नॉर्मल आधार बेस पर बात करते हैं तरंग की तरंग हम बाटेंगे इसके आधार पर माद्देम और सेंचरेंग के अदार पर तरंग चलती है माद्देम में और वह यह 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 इसके आधार पर इनको तीन भागों में बाटा गया हैं पहले का नाम इलेक्ट्रो वापिस कहा हमें ले लेंगे येनी कोई भी उठ्जा या तरं इसी माध्यम में ये वे उठ्जा या तरं इनको चलने के लिए मतलब संचरिन्ट के लिए माध्यम निए दीन के ज़् builder करने के लिए माध्यम की आउशयता माद्यम की अवश्रता नहीं होती है एनिगी इसको चलने के लिए माद्यम की अवश्रता नहीं होती है इसलिए इसे विदुचुम्ब के तरंग करते हैं अगर किसी भी उड़जा को चलने के लिए माद्यम नहीं चीए वो सारी के सारी विदू चुम्बक के तरंग होती है जैसे सूर्य से प्रित्वी पर प्रकास उड़ जाती है यहनि की कीरण सूर्य से प्रित्वड में सूर्य यहनि की देखो सन और अर्थ इन दोनों की बीच मीडियम कौन सा है सूर्य और प्रित्वी के बीच निर्वात है यहनि हरा है कुछ नहीं है तौरीर और अर्थ मतलब- ça tcm दोनों की बीच एर्थ कुछ नहीं है याई नी इसको निर्वात ये क्यूं बोलते हैं पर्कास च्राहर तक आती है तो इससी लिए इसको गटेहिए विदुद्द चुंब के तरंग में सारे सारे दोते-धरण भूते थे उधररन आ हमार पास पोर तेर कलास के इस्टुडें इसको नाम दिया गया है विदुचुम्ब कि तरंग वाले में यह वज़रा सिंग बनाते हैं वैसे इसका बनाएं इस में एक और वर्ड वाले में जिसे पहले का जाएगा जिसे मारपास किरण यह जितनी भी किरिने हैं वह वाले में एक है अमार पास जिसे विदु चुम्बू की तरणग वाले में एक वड़ आता है प्रकास कि तरह प्रकास यह हमार पास एक बायलोजीकल स्टूडेंट है जो पूरी दुनिया को दिप्त करते है प्रदीप्त उजाला यह बंदा एसा को अच्वालय प्रद्विप्त कर गया जोना चलिकी दुकान इसका नाम कि यह मैं इसका नाम दिए जोट की दुकान ये प्रकास होए गया हमार फास वाले में ये जो जुसरे अलम है वी bron अर्फास विकिरन वाड़ए स्थाथिये नहीं होती है नहीं दिखायो दिखायो नहीं है जैसे दिखायो किसी नहीं तक जैसे अम नाम सुनाएगा आपने कि इस साहुं आम है अल्ट्रा वाइलेट कि कीरण वाले में फुरियत से प्रकास आता है थो फरकास में किरण भी होता है किरें भी होता venture के एक अलग पॉइंट रजाएगा अमार पास एक तो अमार पास जैसे कीरण ही है एक विकेरण वाले में अब इस मेरे को दो तीन चीज़े और भी है एक तो आगया मार पास प्रकास उर्जा ये वाले में वाले में एक रजैगी अमारे पास किरण में एक रजैगी अमारे पास किरण अब अलग-अलग वाले स्थति में और जाएगी यह है अमार पास इलेक्त्रोम्यगनेटिक बेव में चल रहे हैं यह नाम को बोलते हैं वह प्रकास है वह हमार पास अपते हैं एक नाम है संध्या रथ्ट सबको दिखाय देते हैं एक दुरस्य प्रकास वाले में धिन बर हर टाइम धैन पोजिटिव अस्ता वाख्या मिलेगा यह हमार पास संध्यार रटी एно विद्थू चुंप के दरगार में प्रिश्य प्रकास सेयाँ के यह कुछ इंसान है जो खूएवय रहते हैभा मैंने क्योंग योड़म है उस वाले में हमार पास जैसे एक है खुएवे इनको बोलते है जितु हो बोलते हैं रेडियो तरंगे रेडियो तरंगे रेडियो तरंगे नहीं जिससे पॉन, टीवी, रेडियो, रेडियो तरंगों में यह पूरे सम काउंट है, नेट सिस्टम जितना भी चलता हू, इंटरनेट, फौन से निकलती है विकीरण, उनी को बोलते है रेडियो तरंगे, अब जो यह रेडियो तरंगे हैं, यह है मार पूरा जो सिस्टम इन ही के हाथ म इन की नाम एक ही है रेडियो तरंगे, इन काम बहुत है वाल में, चैया आप रेडियो में लेलो, फोन में, टीवी में, किसी वाल में, यह एक सवारुतरीक इंसान है जो सम्में आपको मिलीगा, ओल इन बन, प्रमेस है, इसको मिली है मासुम की उपादी, और तीर में एक मा काम बोलो, सम्में, इसे वाला रेडियो तरंगे वाला में, सम्में बंदा काउंट है, आवरक तरंगे, रेडियो तरंगे, गमा तरंगे, प्रकास हुझा, आएक रजेगी, यह हमार पास प्रकास हुझा, एक हमार पास जिसे हरमल, यानि की उश्मा, यह वाले में, अब यह ये उसमा वाले मेंगरम गर्म को मत बता हैं stupid कूछ और नाम भी मिल जायेंगे कुछ लोग मख अद्रशी ब ihr एक है कभी दिख्या नाम सुनते हैं कभी वाले में गौन पेंटे रहते हैं एक है जिनको को समझ नहीं सकता है यह उस्में वाले में ना जा भी सकते हैं नहीं भी जा सकते हैं अग्यात है एक हमार पाश से वाले में इनको फिजिक समझ में आते हैं लेकिन हमरा आज तक कोई इसमझ में आया है यह कुछ इस परकार वाले में मेडियम की जरूरत भी है चंचरन करते हैं निर्वात में मेडियम चाही भी नहीं इनको उश्मा चंचरन करने के लिए इस प्रकास हो गया एक अमरे पास बताया ना अगरा विकिरंट इनका कोई उपयोग नहीं है लेकिन होती है ऐसे हमारे में यह हानिकारक यह से स्थान इस अल्ट्रा वाइलेट में इस चेत्रों में कांट अमार बहुता है अल्ट्रा यह सकते हैं अगले वहले कि यांतिक तरंगे यह फेतर रंगे मतलब उढ़ जिनको चलने के लीए मतलब फिया रिज्तितर होती है है जिरूर्ड है कि यह उश्ऱय के जरूरी है ग्यों इस दोन कि तो एक नाम और भी अगरेजिम बोलते हैं धौनी तरंगे तरंगे माद्दिम की अवश्रिक्ता इनको रहे गिया अमर पास एक वर्ड जिसको तरंगे जिनको चलने के लिए माद्दिम के अवश्रिक्ता वरती है पतलब जिसे आपने सुना होगा अंत्रिक्स में दो लोग बा बात नहीं कर सकते हैं माद्यम है ही नहीं कोई मीडियम नहीं है यह वाला जो अमर पास है मीडियम है वो नहीं है माद्यम नहीं है माद्यम नहीं है इसका मतलब ध्वनी तरंग के संचरण नहीं कर सकते जैसे अब ध्वनी तरंगों में भी तीन है यानि माद्यम है वो तीन ह है एक तो रजाएगा हमार पास मतलब फोस है एक है लिक्विड है इसका मतलब होता है ज्राव यह होता हमार पास है केस मतलब केस हमार पास इसको बोलते है हार्ड ऑस्क्षित इसको बोलते हैं हार्ड ऑनियस्ट मैं इसमें जो तरंकिया है वह हती है कशनी पांस हजार में एक सब्सक्राइब तो पता कर सकते हैं यह त समुदर में अगory तो हमें तो रहने वाले जलजीव है जल्य जीव उनको पता लग जाता है कि बुकम बाने वाला तो तरंग आप मतला उर्जा वाईबरेस्ट यह नाम यहाँ से स्टाड़ व्ल्ड यही वाइप्रियोशन यानि कमपन की बात हो रही है थोड़ा कम रहेगा पानी वाले में यह स्यनि हवा हम बोल रहें आप ढरें इसका मतलब पूर जो था सफेड़ वाले में नितर अब इनकी गति होती है लेकिन दिखाया निकांगी जेती है बहुत Music स्पीड कूब है लेकिन पता ने चलती कब कहां किसे निकले दर्वे तरंग वाले में होती है पीछ वाले स्थिति में मतलब सबसे इसमें सबसे कम इसमें स्पीड कूब है लेकिन पता ने चलती कब कहां गए यह वाले में हैं मारफास कुछ लोग है इसमें एक हों रहा है आप यह हुरा अब दोनों के वीच में हवा अब इससे पहले वड जो था यह वाले में में यह जो तरंगें इनको चलने के लिए माध्यम की ताउश्य तो है नहीं लेकिन वेग होता है इनका एक वेग वेग होता है तीन गुणा दस की पावर आठ मिटर पर सेकंड मतलब प्राबेगनी हो गामा हो अवरक्त हो दर्शे हो रेडियो परकास उरजा कोई यह वाले में इनको संच्छन के लिए जो गती होती है वो वेग होता है इंका व्य होता है इनका तीन लाग क्लो मिटर सेकंड मतलब सूरिय से परद्वी तक जो परकास की किरना आती है तीन तो प्रकास का वेग फिक्स है वेग इसका बोच यद्ध वाले स्क्रटी में रजाएगा कि अब है महार पास देखो में टरवे यह में अमर पास इसको बोलते हैं तुर्वे तरंगे द्रवे का मतलब हो गया है तिन नों को बोलते हैं यानी द्रवे का या मेटर का नाम एक नाम दिया वाए थार्थ यानी कोई भी मेटल पधार्थ वाल में मेटर वे उनको कहते हैं इसकी इलेक्ट्रोन प्रोट्रोन नूट्रोन यानी इनको नाम दे सकते हैं हम एक शुष्म कणों से सम्दीत कणों की गती शुष्म कणों से सम्दीत कोई भी गती होती है उनको मेटर वे का जाता है सुष्म गणने इलेक्ट्रोन प्रोट्रोन नूट्रोन जिसको खुली आंकों से नहीं देखा जा सकता है एक हमार पास है तीनों के नाम हमारे पास इस पर कारते हैं एक हमारे पास दूसरा रजेगा हमारे पास है एक इनिकल वे में और तीसर अएगा मेटर वे ये तीन परकार की तरंगे होती है संच्रन में आधार पर अब है मेरे पास प्लिशा के आधार पर अ किसके आधार पर रहं है वार बास दो आधार है एक का shown । अनोद ढ這邊 बोलते हैं लोंगिटूडनल अनुधेरिये तरंग या लोंगिटूडनल पेव्ज अनुधेरिये तरंग या जैसे एक स्प्रिंग को प्रेस करते हैं इसका मतलब होता है प्रेस करना मतलब संपिडन थोड़ना अलग-अलग होगे उसको बहुते हैं विर्लन यानि कि दो करमागत टकर जैसे दो गाड़ियें बिढ़ती है दो करमागत टकरों के बीच संपिडन और विर्लन हो इन तरंगों में इन तरंगों में करना यह कह सकते हैं कंपन यह रंग में यह निए कंपन वहां एक ही दिसा में यह कह सकते हूं एक ही दिसा में यह सब्क्राइब जब उड़जा के कमपन एक ही दिसा के समानतर गति करें तो उसे बोलते हैं अनुधेरिये तरंग जैसे हमारे पास पर पास brain के एक सिर्येमप चोड़ करेंगे तो वाइब्रियोशन होते हते इस घरेक्शन में कमपन करती करेंगे इस को बलते हैं अनुधेरिये लोंगी टूडनल इन इक भाग और हमारे पास इसको बहुते हैं अनुप्रस्थ तरय आप इस को अंग्री में नाम है कास्वर बीव यदी कमपन तल के लंबवत पहले कहता है एक ही दिशा में तल के समांतर पहले वाड़े में इसमें कमपन तल के लंबवत गती करेगे इससे जो पहले वाड़ा था एक ही दिशा के समांतर गती यानि कि साउंड वेव और इसके अंदर न रजाएगा तल के लंबवत गती यानि परकास उठाव उदर वाड़े में यह कह सकते हो एक शिरा दो शिरा दुनों की बीच में धाकबांदिया पकड़ के गिस्तें यह रह तल के लंबत गति तल के लंबत होई हमार पास अनुपरस्त अब हमारे पास अनुपरस्त आगे दो आधार प्रेम कि तरंग बोलते हैं तरंग का एक साब्दी काड़ता है यानि न पुर्जा के विक्षोब को पुर्जा के विक्षोब को तरंग कहते हैं विक्षोब का मतलब विस्पोर्ट होता है धमा का पुर्जा का कोई भी विस्पोर्ट हो विस्पोर्ट का दो टकराया गए बंब का दमाका हो गया फटा का फोट गया कुछ भी पुर्जा का विक्षोब है उसी को तरंग कहते हैं अब प्रंग का जो हमारे पास दो वर्ड नाम है एक नाम है अरगामी यदि ऐसा हो कि पुर्जा का विक्षोव में कमपन गती करें क्या कह सकते हैं पुर्जा का इस्तानांतरण हो एक इस्तान से उर्जा दूसरे इस्तान तक जाती है मतलब यह कह सकते हैं जैसे आग लगी है आग लगने पर उश्मा आग वी आग और उड़जा मतलब जो उड़जा है वह आगे की और ट्रांसफर हो जाएगी तो हमारे पास जो उसको कहते हैं कि उड़जा का विक्षोब है वह आगे की और गतीरे या उड़जा एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक इस्तानांतरण हो उसको वोलते हैं परगामी तरह का समय करना होता है य बराबर ए साइन ओमेगा टी माइनस पाइं ये वाले में एक है हमार पास एपरगामी उड़जा का विक्षोब होने पर कण इस्तिर रहे और उड़जा का इस्तानांतरण ना हो उसको वोलते हैं आपरगामी तरंग वाले में किरे जएगा मार पास आपरगामी तरंग के लिए आप देखो दो इस्ततियों में मार पास हमारे पास ये कलास पूरी 4 साल के लिए last class रहेगी के बाद में ना तो ये college life होती है ना कोई जिंदगी वाड़े में होती है life ऐसे ही चलती है सबकी same same ही रहती है जैसे मैं आपको इसमें एक शारी में समझाते में जैसे एक शारी है उजड़ी हुई दुनिया को आबाद ना कर बीते हुई लहमों को याद ना कर एक परिंदे ने मुझसे कहा था भूल चुका हूँ उड़ना पुझे आज़ाद ना कर ये शाहरी वाले में ऐसा है आपके लिए है कि जब आप फोर्ट एर में जब आये थे तो आप जनजाल में हमें एक जनजाल में लगा कि हमें अक पेंजरे में बान्धिया गए हूँ और हाप को लेज पेंजरे नहीं हैं जाना हमें सब्सक्राइब और हमोर्ट ये क यादगार की रूम में रहें ऑपके नाम हमने कोश्शिस किये जोड़ने की हूँ इसलिए इसे हम बताते हैं कि ना राज जिंद्गी है ना राज जिंद्गी है जो बस है आज जिंद्गी है उड़ जाएंगे एक दिन हम परिंदों की तरह हैं हम बेटे हैं वक्त की टहनी पर रंगों की तरह है यह वाले इस्ति दिर जाएगी टोटल वाले में एक हमार पास इसी का एक लास्ट टोपिक है वहर एगा कि विस्थापन हरा यानि इसको अंगरिजी में बोलते हैं इस प्लैस्मेंट कि इस प्लैस्मेंट करेंट किस्ताफन धर्हा वाले में इस्ताफन धर्हा होती है और अजाएट प्लस में एक साट माइनस में और यह जुड़े होते हैं कि अधिंग से एक प्लस में एक में होता है प्लस क्यूं एक में माइनस क्यूं में कि बीच में को एक पराविदतांग भरा होता है यह स्तती में रजाएंगे यह संदारितर के कारण उसको अगर चार्ज किया जाता है कायल है जैसे एक केपिसिटर संदार यतर को अंगरीजी में बोलते हैं के पिशेटर, संदार यतर कहते हैं वह है उपकरण जिसका आधार बढ़ाए बिना, आधार मतला बेस, यहीं कि आधार बढ़ाए बिना आवेस, आवेस है निक्यूं को संग्रहन करने की युक्ति या उपकरण यह बड़ी आधार बढ़ाए आवेस ग्रहन करने की युक्ति को अंदार यतर कहते हैं मतलब केपिसेटर वाले में मार पास है रहे जाएगा केपिसेटर केपिसेटर में विदूत उड़ जाओ हो होती है सिगमा अपॉन एफ साइनो यहां पर इलेक्ट्रिक फिल्ड है और एफ साइनो विदूत सीलता है सिगमा बराबर इसे क्यों बराबर तो एफ साइनो वाली इस तती के अनुसार रहे जाएंगे अब हमारे पास जिसे क्यों बराबर कि एए हो जाएगा हमारे पास एरिया यानि इस प्लेट का आधार का चत्रफल कि हमारे पास आधार वाली स्तिति में रह जाएगा अब जिसे घनत्व निकालते हैं वह होता हमारे पास है गनत्व होता है टी अपॉन एम अपॉन वाली स्तिति के लिए यदि हमारे पास प्लेट की कारण गनत्व है तो अधार सिगमा बराबर क्यों अपॉन अब शे यह जबह आएगा हमारे पास य की रूप में तो हमारे पास ग"-द्वरेगा सिगमा बराबरγ सिग्मा य क्यों को आप बड़े और च्छोटे रूप में रखचाए और क्यों बराबर लिखना हो तो हमारे पास ये इस्तितिmas निकालना हो तो ये वाले सिख्मा के जिगहें लिए यह वाली सिख्मा के सिख्थे में यहां हम क्यों आप लिख सकते हैं को इस साड्व गुणा कट देंगे जो रजेगा अगर हम इसके लिए निकालते हैं धारा धारा यानि यानि इलेक्ट्रिक करेंट क्यों बराबर वेल्यू है हमार पास यह वारी यह रजाएगा डी अपॉन डी टी एक होता है हमार पास नत्वा होता है जे बराबर यह होता है हमार पास आई अपॉन ए यदि हम आई की वेल्यू यह स्तती में रखे तो हमार पास यह रजाएगा एफ साइनो डी इबाई यहां पर एक एफ साइनो कॉंस्टेंटर तो जे बराबर इसको लिसकते हैं डी अपॉन डी टी एफ साइनो ई हम जो मारे पास जो एफ साइनो ई है इसी को लिखते हैं डी आर्थ इस प्लेस्मेंट करेंट यह हमार पास एफ साइनो ई इन दोनों का गुणा है डी इस प्लेस्मेंट करेंट की बराबर होता है इसको हम लिखते हैं इसको आपके से उसी में लिखा जा सकता है इसको हमार पास रजाएगा जे इ अपॉन डी टी इकी ओम में हमार पास आज का टोपिक था किताब के लिए वेव का इंट्रोडिक्सन जो संचर्ण के अधार पर तीन परकार के होते हैं विदुद्चुम्व बुद्जा के आदार पर दो प्रकार जाएंगे वह जाएंगे परगामी और अगले टॉपिक रजए हैं कि इन दोनों का इन फालवर्ग के ब्राबर आज का आप पास टॉपिक यह था फिर अगले साल पिर जिंदिगी में कभी मुलाकात होगी अब तक के ले जाएं